ओम शांति। बाप दादा बोले, मीठे बच्चे, सारी दुनिया को शांति देना एक बाप का ही काम है। इसलिए कहते हैं हे शांति देवा, तो प्राइस भी बाप को मिलनी चाहिए। प्रश्न है, कौन से बच्चे बाप को पूरा पूरा फॉलो कर सकते हैं? उत्तर, जो बाप के समान पावन बनते हैं वही पूरा पूरा फॉलो कर सकते हैं। जो पक्के आशिक बने वही मुझ माशुक को फॉलो कर सकते। ऐसे आशिकों को ही मैं साथ ले जाता हूँ। इसलिए शास्त्रों में दिखाते हैं, गऊ का पूंछ पकड़ने से पार हो जाएंगे। अब यहाँ गऊ के या पूंछ की तो बात ही नहीं है। अब गीत है, तू प्यार का सागर है, तेरे एक बूंद के प्यासे हम। ओम शांति। बाप दादा दोनों है ना। अब यह तो बच्चे जानते हैं कि आत्माओं का बाप शिव बाबा है। यह भी तुम जानते हो कि मैं पतित पावन हूँ, मैं निराकार हूँ, तुम भी निराकार हो, शांत स्वरूप हो। निराकार बाप भी शांत स्वरूप है, आत्मा भी शांत स्वरूप है। आत्मा का स्वधर्म है ही शांति। तुम्हारा निवास स्थान है शांति धाम। जब यज्ञ आदि रचते हैं तो कहते हैं शांति देवा, क्योंकि शांति का सागर तो वह परमात्मा है। सारे दुनिया को शांति देने वाला वही बाप है। ऐसे बहुत है जिसको शांति के पीछे प्राइज मिलती है। कभी किसको प्राइज मिलती है तो कहेंगे ये शांति स्थापन करने के निमित्त बने हुए हैं। इसमें बड़ों बड़ों के नाम लेते हैं। अब शांति तो चाहिए सारी दुनिया में, नहीं तो अशांति में रहने वाले औरों को भी अशांत करेंगे। ये है ही रावण राज। रावण दुश्मन है ना, राम को दुश्मन नहीं कहेंगे। राम की कभी एफिजी नहीं जलाएंगे, न त्रेता वाले राम की, न परम पिता परमात्मा की।
राम राज्य तो सब चाहते हैं, परंतु राम राज किसको कहा जाता है यह भी कोई नहीं जानते। सिर्फ कहते हैं नई दुनिया हो, नई दुनिया में राम राज्य हो। नई दुनिया कहती है, नाम तो बहुत रखे जाते हैं। दिल्ली सबकी कैपिटल रहती है, दिल्ली ही परस्थान है। राधे कृष्ण को भी वहाँ ही दिखाते हैं। ये दोनों ही मुख्य प्रिंस और प्रिंसेस है। सिर्फ दोनों नहीं है, जरूर और भी होंगे। आठ राजाई तो गाई जाती है, बुद्धि से काम लेना है। सतयुग में जरूर राजाई और भी होंगी। यहाँ भी देखो कितनी राजाई है, वृद्धि होते होते ढेर हो जाती है। फलाने फलाने गांव का महाराजा, छोटे छोटे गांव भी बहुत है। सतयुग में इतने थोड़े थे, वहां तो लक्ष्मी नारायण का ही नाम वाला है। पच्चीस सौ वर्ष उन्हों का राज्य चला है। मनुष्य कहते हैं लाखों वर्ष हुए, विचार की बात है। ये है आत्माओं के लिए भोजन। बाप ये रूहानी भोजन देते हैं तुम्हारे बुद्धि को, आत्मा को। तुम्हारी बुद्धि का ताला अब खुला है। ऋषि मुनि आज सब कहते हैं हम रचना के आदि मध्यांत को जानते हैं। तुम अपनी चौरासी की चक्कर को जान गए हो। आदि में तुम देवी देवता थे, फिर मध्य में रावण की प्रवेशता होने से विकारी बन गए। अब तो अंत है। तुम जानते हो अभी पुरानी दुनिया का जो विनाश हो, फिर आद होंगी। आद में होगा रामराज, मध्य से रावण राज शुरू होता है। अब रावण राज पूरा हो तो फिर राम राज शुरू होगा। नर से नारायण बनना है। ये है सत्यनारायण की कथा। तुम जानते हो सर्वशास्त्रमयी शिरोमणि श्रीमत गीता है। श्रीमत मिलती है श्रेष्ठ बनने के लिए। श्री कहते हैं श्रेष्ठ को। बच्चे जानते हैं एक गीता शास्त्र है जिसे देवी देवता धर्म का शास्त्र कहा जाता है।
जिससे देवता धर्म की स्थापना होती है संगम पर। सत्युग में तो कोई पतित होते नहीं जो पावन बनावे। अब तुमको बाप समझाते हैं, गीता को पतित पावनी कह नहीं सकते, गीता द्वारा पावन नहीं बन सकते हैं। गीता के भगवान को पतित पावन कहते हैं। यह अच्छी रीत याद करो। गीता है आदि सनातन देवी देवता धर्म का शास्त्र। गीता के समय ही महाभारी महाभारत लड़ाई भी लगी थी, जिससे अनेक धर्म विनाश हुए और एक धर्म की स्थापना हुई। गीता के लिए कहते हैं देवी देवता धर्म का शास्त्र, ब्राह्मणों का शास्त्र नहीं कहते हैं। ब्राह्मणों का नाम गीता में है नहीं। परमपिता परमात्मा ही आकर ब्रह्मा के द्वारा इन सभी वेदों शास्त्रों आदि का सार बताते हैं। अब तुम बच्चे समझते हो सतयुग में तो ब्राह्मण होते नहीं, वहाँ है लक्ष्मी नारायण, ब्रह्मा के बाद है विष्णु। चित्रों में भी दिखाया है ब्रह्मा द्वारा स्थापना विष्णुपुरी की। ब्रह्मा और विष्णु इकट्ठे तो नहीं होंगे। ब्रह्मा द्वारा देवी देवता धर्म की स्थापना होगी। यह डिटेल में समझने की बातें हैं। अभी तुम बच्चे शिव बाबा से स्वर्ग का वर्षा लेते हो, हकदार ठहरे ना। मुख्य धर्म शास्त्र है चार। श्रीमद् भगवत गीता है नंबर वन शास्त्र, जिससे नंबर वन धर्म की स्थापना होती है। फिर होती है इस्लामी बोधि। एक गीता ही है जिसमें श्रीमद् भगवत गीता लिखा हुआ है और कोई शास्त्र में श्रीमत नहीं है। श्रीमत इस्लामी व श्रीमत बुद्ध शास्त्र नहीं गाया जाता है। श्रीमद् भगवत गीता है ही एक। उससे कौन सा धर्म स्थापन किया? आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना हुई और स्थापना होती है अंत में।
यह भी समझने की बातें हैं। अभी बाबा हमको टीचर के रूप में पढ़ाते हैं, यह बुद्धि में रहना चाहिए। बाबा हमारा बाप है और टीचर भी है। बाबा पढ़ाई से सर्व की सद्गति करते हैं तो सतगुरु भी ठहरा। बाप को भी सभी याद करते हैं। अब गीता में कृष्ण का नाम डाल दिया है, वह तो ज्ञान का सागर है नहीं, उनको ज्ञान के सागर बाप ने ऐसा बनाया है, तो वह टीचर भी है। यहाँ तो नई नई बातें सुनते हो, शास्त्र आदि को बहुत पढ़ते सुनते आए, अब तुम बाप द्वारा डायरेक्ट सुनते हो। आगे सब शरीरधारी मनुष्यों द्वारा सुना था, अभी तुम समझते हो हम आत्मा असल में अशरीरी थी, पीछे फिर शरीर द्वारा धारण किया है। बाबा भी अशरीरी थे, शिवलिंग बनाते हैं ना, आत्मा शरीर द्वारा उनको पूजती है, पुकारती भी है, हे परमपिता परमात्मा आकर हम पतितों को पावन बनाओ। लिंग की पूजा करती है, परंतु ये थोड़ी समझते हैं कि ये पतित पावन बाप है जिसको हम पुकारते हैं। शिव भगवान है, ईश्वर है, बस ऐसे ही याद करते हैं। उनको बाबा कहे तो बुद्धि में आवे कि बाबा से वर्षा मिलना चाहिए, हमको वर्षा मिला है तब हम पूजते हैं। भारतवासियों को वर्षा मिला जरूर है, कब मिला ये भूल गए हैं। अब तुम बच्चे समझते हो, बच्चे कहते हैं हम बाबा के पास आए हैं। शिव बाबा ब्रह्मा तन में आकर समझाते हैं। त्रिमूर्ति का नाम बाला है, त्रिमूर्ति मार्ग नाम भी रखा है। बाप की भी महिमा बहुत है, गीत में भी सुना, प्यार का सागर है, सर्व का सद्गति दाता है, सर्व को सुख शांति देने वाला है, सर्व का दुख हरता सुख करता है। बहुत प्यारा है ना, उनसे प्यारी चीज और कोई है नहीं, होती नहीं।
जो बाप सर्व का मालिक बनाए जरूर वो प्यारा ही होगा ना। वह भी बेहद का बाप। कहते हैं बच्चों मेरे से स्वर्ग की बादशाही मिलती है ना। तुम आत्माएं भाई भाई हो, अभी बाप द्वारा सुन रहे हो। सभी आत्माएं बाप को याद करती है, बाबा हमको आकर पावन बनाओ। अब आत्मा कहती है बाबा आया हुआ है जो पावन बनाने के लिए। कहते हैं बच्चों पांच हजार वर्ष पहले तुमको पावन बनाने आया था, अब मुझे बाप को याद करो तो तुम्हारे विक्रम विनाश होंगे और तुम्हारी सब दुख दूर हो जाएंगे। पुकारते भी है हे पतित पावन आओ, अथवा तालियां बजाते रहते हैं, ररिया मारते रहते हैं, पतित पावन सीताराम। तो खुद पतित ठहरे ना। ये है ही नर्क, इसको रौरव नर्क कहा जाता है। गरुड़ पुराण में तो रोचक बातें बहुत लिख दी है, तो यह करने से सब बनेंगे। यह होगा फिर कह देते गऊ का पूंछ पकड़ने से स्वर्ग में चले जाएंगे, ऐसा बनेंगे, ये होगा ये होगा। फिर कह देते गऊ का पूंछ पकड़ने से स्वर्ग में चले जाएंगे, ऐसे कुछ लिखा हुआ है। अब जानवर की तो बात नहीं, तुम गऊ माता हो ना, तुम्हारे पूंछ अथवा तुम्हारी पीठ जब तक कोई न पकड़े तब तक रास्ता मिल न सके। पूंछ तो है नहीं, कहते भी है तुम्हारे पूंछ पकड़ कर तर जाएंगे। अब यहाँ पूंछ तो पकड़ना नहीं है, परंतु फॉलो करना है जरूर। सन्यासियों के फॉलोअर्स तो बहुत है, परंतु फॉलो करना अर्थात पवित्र बनना, तुम तो सच्चे सच्चे फॉलोअर्स हो। शिव बाबा कहते हैं मैं आया हूँ तुम सबको वापस ले जाने। तुम मुझे याद करो तो तुम्हारे पाप भस्म हो जाएंगे। पावन बनने बगैर फॉलो कर नहीं सकेंगे। शिव बाबा को पूरा फॉलो करना है। तुम यहाँ बैठे हो फॉलो करने के लिए। भक्ति मार्ग में भी मुझे याद करते आए हो। तुम जानते हो आत्माएं आशिक है, परमात्मा माशुक है।
आत्माएं उनको याद करती है और वह आए हैं लेने के लिए। कहते हैं मुझे याद करो तो तुम्हारे को साथ ले जाऊंगा। कैसे फॉलो करो वो भी समझाते हैं। मैं हूँ पावन, तुम हो पतित, तो जरूर पावन बनना पड़े, जरूर फॉलो करना पड़े। विकारी तो फॉलो कर न सके। फॉलो करने के लिए मेरे समान पवित्र बनो। क्या मैं पतितों को अपने साथ शांति धाम ले जाऊंगा? इतने सब मनुष्य भक्ति, तप, दान, पुण्य आदि करते हैं मुक्ति पाने के लिए, क्योंकि यहाँ दुख है और चाहते हैं हम अपने घर वापस जाएं। बाप कहते हैं पवित्र तो जरूर बनना पड़ेगा। मैं पावन हूँ तब तो तुमको पावन बनाता हूँ। आऊंगा भी ब्रह्मा के तन में, मैं इस ब्रह्मा के तन में आता हूँ, मैं रचता हूँ। दिखाते भी है ब्रह्मा द्वारा बाप देवी देवता धर्म की स्थापना करते हैं। तुम हो ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारियां। अब जानते हो शिव बाबा को फॉलो करना है। बाप कहते हैं मुझे याद करो तो मैं प्रतिज्ञा करता हूँ पावन दुनिया में ले चलूंगा और कोई उपाय नहीं है। कहते हैं पतित पावन, या तो दृष्टि ऊपर जाती है या तो पानी के तरफ देखते हैं। गंगा तो पतित पावनी है नहीं, यह तो सागर से निकली हुई नदियां हैं। अब पूछ तो तुम्हारा पकड़ना चाहिए। बाप कहते हैं तुमको पावन बनना है, मेरे को फॉलो करना है, तब ही साथ चल सकेंगे। बाप कहते हैं तुम मेरे साथ रहने वाले थे, अब चौरासी का चक्कर लगाए पतित बने हो, अब फिर मेरे को याद करो तो पावन बनेंगे। सन्यासी भी गृहस्थी को कहते हैं फॉलो करना है तो घर बार छोड़ो। बाप कहते हैं मैं परम धाम में रहता हूँ, तुम भी चलेंगे या यहाँ ही विषय सागर में रहना अच्छा लगता है? तुम तो पुकारते आए हो हे पतित पावन आओ। अब बाप आए हैं साथ ले जाते हैं।
कल्प कल्प आकर तुमको साथ ले जाता हूँ, फिर सतयुग में तुम बहुत सुखी रहते हो। यह लक्ष्मी नारायण स्वर्ग के मालिक थे ना, उन्हों को इतना सुख देने वाला कौन? Heavenly God father. बाप याद दिलाते हैं तुम हमारी जयंती मनाते हो। परम पिता परमात्मा की जयंती सब भारतवासी मनाते हैं। हमारा यह बर्थ प्लेस है। क्रिश्चियन थोड़े ही मानेंगे, वह तो क्राइस्ट को मानेंगे। शिव जयंती भारतवासी मनाते हैं। यह सर्व के पतित पावन बाप का बर्थ प्लेस है। बाप सबको सुख देने वाला है, सर्व को लिबरेट करने वाला है। तो भारत कितना ऊंच है। बाप जानते हैं ड्रामा अनुसार जब हमारे बच्चे बहुत दुखी हो जाते हैं तब मैं आता हूँ वर्षा देने। बाप है ज्ञान का सागर, सुख का सागर, बच्चों को वर्षा दे रही है। कहते हैं मुझे फॉलो करो। ये जानते हो हम आत्मा विकारी है, इसलिए शरीर भी विकारी ही है। सतयुग में आत्मा पवित्र है तो शरीर भी पवित्र मिलता है। अब बाप कहते हैं पावन बनो, याद से ही तो तमो प्रधान से सतो प्रधान बनेंगे। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रीत मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। अब धारणा के लिए मुख्य सार। बाप के स्वर्ग का वर्षा लेने के लिए मैं आत्मा भाई भाई हूँ, ये पक्का करना है। बहुत प्यार से रहना है। जैसे बाप प्यारे ते प्यारा है, ऐसा प्यारा बनना है। दूसरी पॉइंट है, बाप समान पावन बनकर बाप को पूरा पूरा फॉलो करना है।
बाप के साथ वापस घर शांति धाम चलने के लिए पावन जरूर बनना है। अब वरदान है, याद के आधार द्वारा माया की कीचड़ से परे रहने वाले सदा चेयरफुल भव। कोई कैसी भी बात सामने आवे, सिर्फ बाप के ऊपर छोड़ दो, जिग्र से कहो बाबा, तो बात खत्म हो जाएंगी। यह बाबा शब्द दिल से कहना ही जादू है। माया पहले पहले बाप को ही बुलाती है, इसलिए सिर्फ इस बात पर अटेंशन दो तो कमल पुष्प के समान अपन को अनुभव करेंगे। याद के आधार पर माया की समस्याओं की कीचड़ से सदा परे रहेंगे। कभी किसी भी बात में हलचल में नहीं आएंगे। सदा एक ही मूड होंगी, चेयरफुल। अब स्लोगन है, पवित्रता की धारणा व धर्म को जीवन में लाने लिए ही महान आत्मा है। ओम शांति।